तो फ्रेंट्स जैसा कि आपने थमनेल देखा तो उसी के अनुसार मैंने लिया है आगा कप पानी तो आज का केक जो बनने वाला बहुत ही अलग टाइप का है उसमें मैंने एक चम्मच जो है छोटा चम्मच चाय की पत्ती डाल दी है और उसे मुझे एक बॉयल होने तक मतलब दो मिनट तक गैस फ्लेम पे लखना है मिन्स के अभी तक कॉफी वाला केक देखा था लेकिन चाय वाला केक सही में आपने नहीं देखा होगा तो आज देख लीजिए ना तो आब इसे हमने स्ट्रेंड कर दिया मतलब चान दिया और इसे हम रख देते हैं साइड में अब य अब आधा चीजों को मिक्स करके अब मैं डालूंगी आधा कप वेज़िटेबल ओयल मतलब कि इस केक में आधा कप वेज़िटेबल ओयल जाएगा ही फ्रेंड इन सबी चीजों को हम साइड में रख देंगे अब ड्राइ इंगे लेते हैं तो यह हम लेंगे औल पॉर्पस फ्लॉर मिंस की मैदा देर कप मैदा कितना लेंगे फ्रेंड देर कप मैदा लेंगे इसमें हम डालेंगे दो चम्मच मिल्क पाउडर यहां पर फ्रेंड एक चम्मच जो है चोटा चम्मच बेकिंग पाउडर चोथाई चमच बेकिंग सोडा डाल देंगे सभी ड्राइ इंग्रिडेंट को अच्छे से मिक्स करके और इसे हम छान लेंगे मिक्स करना भी जरूरी है और छानना भी ज्यादा जरूरी है तो हम छान के उसे साइड में रख देंगे उससे पहले हम क्या करेंगे कि भगोने में नमक डालके और इके स्टैंड डाल देंगे और उसे ढख देंगे बिना ओविन का ये केक मैं बना रही हूं फ्रेंट्स और यहां देखिए फ्रेंट्स हमने लिया स्क्वाइर केक टीन जिसमें की एक पॉंट तक का केक बन जाता है उसे हमने कर लिया है ओयल से दाल के डालके डालेंगे इसे हम डीस भी है यहां देखिए फ्रेंट्स यहां बहुत इजली बाहर आ जायगा और उन्हें बिस पॉंज ही चाहिए था इसी नहीं चाहिए था थोड़ा सा मेरे लिए कॉंपलिगेटेटर्ट की मतलब की बने टेस्ट पसंद आएगा की नहीं को दाल करके नहीं चलाना है सब नृको तोड़ा थोड़ा करके मिला दीजिए उसके बाद कट एंड फोल के प्रोसेस को मिला येगा और अभी जो इस तरह से ही मिक्स करना है आपको केक को जो बैटर हम रेडी कर रहे हैं उसे और अच्छे से आपको इसे मिक्स कर देना है फ्रेंड्स केक नवाकर में बहुत अच्छ अब लग रहा है कि जैसे यह रीवन कंसस्टेंसी दिखने लगेगा रीवन की तरह यह गिरने लगेगा ना यानि कि रेडी हो चुका है बेक होने के लिए अब ही केक राइस बहुत अच्छे से होगा क्योंकि इसके अंदर फूट जैम है फूट जो होता है वो थोड़ा करेंगे कि बैटर को केक टीन में डाल देंगे और कीक का एक है फ्रेंड की इसका टेप्स यह है कि आप केक बनाने के कभी भी चार से पांच घंटे के बाद ही केख यह अब को जैसे कि कल की खाना है तो आज रात को बेख करें उससे उसका टेस्ट बिल्कुल अलेग होता है तो थेस्ट में थोड़ा सा डिफरेंस हो जाता है सुरू के पांच मिनित बस मीडियम फ्लेम पे और कितना बनिया राइज हुआ है ना फ्रेंड्स पांच मिनट में ही है और उसके बाद आपको लो फ्लेम पे बीस से पचीस मिनट तक या फिर जब तक वो अच्छे से पग अच्छा राइज हुआ है तो थोड़ी देर मैं और इसे पांच मिनट लो फ्लेम पे पकाती हूं और उसके बाद चेक करती हूं तो यहां तूथ पीक एकदम क्लीन आ रहा है यानि कि केक हो चुका है बस इसे मैं निकालूंगी बाहर और इसके बाद भी एक टिप्स है जो क फ्रूट केक या बेस तो बटर जरूर उस पे स्प्रेड करते हैं इसे बहुत ही अच्छा मोइस्ट रहता है ब्राउनी फ्रूट केक बनाने से ऐसा जरूर करना थे वीडियो पशंद आई हो तो लाइक करना चैनल पर पहली बार है तो सब्सक्राइब कर लेना तो मैंने इस कि कैसा बना है तो यह देखे मैं आपको कुछ लगेगा तो आपको क्या लगता है कि कैसा लगेगा खाने में तो बहुत अच्छी ता वीडियो पसंद आई है तो लाइक कर लीजेगा चैनल पर पहले बार है तो सब्सक्राइब कर लीजेए बबाएफ फ्रेंड निलते है अ एक नई सी केक के साथ या फिर किसी रेसिपी के साथ या फिर किसी आइसिंग के साथ जो मिल जाएगा वहीं बाबाई